Hello dear students, welcome back to our YouTube channel once again. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा 2.3 जो कि The Inchcape Rock एक पोयम है, बड़ी ही इंटरेस्टिंग पोयम है। बच्चों आप सबको पता है हर मूवी में एक हीरो होता है और एक विलन होता है, राइट? तो वैसे ही ये भी जो हमारी आज की स्टोरी है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इस पोयम में एक हीरो है, एक विलन है, हम बोल सकते हैं एक साधु है और एक शैतान है। तो दो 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 मेन कैरेक्टर्स हैं जो इसके अंदर है, एक साधु और एक शैतान का। हमको अच्छे से पता है, हम कर्मा पे बिलीव करते हैं, राइट? कर्मा मतलब क्या होता है, आप जो करोगे वो आपके पास घूम कर आने वाला है। तो जैसा आप बुरा करोगे वैसे ही आप भरोगे। As you sow so shall you reap. जो आपने बीज बोई है वही तो पाओगे, वही तो काटोगे, राइट? तो ये सारी चीज़ें मैं आपको क्यों बता रही हूँ, क्योंकि बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा स्टोरी है आज का हमारा इस पोयम का जो हम देखने वाले हैं, The Inchcape Rock. Inchcape Rock का मतलब क्या होता है, पहले हम स्टार्ट करते हैं अपनी पोयम से। आइए, आइस ब्रेकर और Brainstorming में आपको नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा बच्चों उसमें मैं डेफिनेटली कंप्लीट करवा दूंगी। पहले तो हमको ऑनर देना है, रिस्पेक्ट देना है किसको, इस पोयम के ऑथर को, राइटर को, राइट? ये जो पोएट है हमारे, उनके बारे में बात करते हैं। अब ये जो पोएट है हमारे, जिनका नाम रॉबर्ट साउदी है, basically he was born in Bristol, England में बॉर्न हुए हैं ये। He was the son of a draper. Draper यानी कि जो कपड़ा बनाने का काम करते हैं, बेसिकली उनको बोला जाता है। Educated at Westminster School and Balliol College, Oxford. Now he was a poet laureate of England from 1813 to 1843। बच्चों लॉरेट का मतलब क्या होता है यहाँ पर? लॉरेट का मतलब होता है पहले के टाइम पे, ये तो अभी का दौर है जब इवेंट्स आते हैं तो गाना होता है, डीजे होता है, म्यूजिक बजती है, सब कुछ है। पहले के टाइम पे कहाँ ये सब सॉन्ग्स हुआ करते थे, राइट? तो गवर्नमेंट स्पेशली अपने किसी इवेंट में पोएट्स को बुलाया करती थी और बुलाकर उनको क्या बोलती थी कि हमारा एक इवेंट है तो आप हमारे लिए पोएम जो है वो बोल कर सुनाओगे या गा कर सुनाओगे पोएम को। बेसिकली आपको हमारे लिए क्या करना है, पोएम या पोएम जो है वो लिखना होता था और लिख कर आप उस इवेंट में क्या करोगे, उसको परफॉर्म भी करोगे, बोल कर भी बताओगे। तो इसको लॉरेट बोला जाता था। तो उन्होंने इंग्लैंड में फ्रॉम 1830 टू 1843 क्या किया, as a poet poet laureate भी काम किया है। Some of his short poems like the Scholar, अब कुछ उनकी पोएम्स हैं जैसे कि द स्कॉलर है, द बैटल ऑफ ब्लेनहेम है, बाइशॉप हैटो है और उसी के साथ साथ The Inchcape Rock है जो आज हम पढ़ने वाले हैं। ये कुछ उनकी बहुत ही पॉपुलर पोएम्स है जो कि स्कूल स्कूल के बच्चों के लिए उन्होंने बनाई है। Now The Inchcape Rock is a ballad. It is the story of the fourteen century attempt by the abbot of Aberbrothok. बच्चों अबॉट जो है, जैसे कि आप एक मॉन्क को बोल सकते हो, एक मॉन्क है, जैसे चर्च का एक मॉन्क होता है, जैसे एक साधु होते हैं, तो बेसिकली ये एबॉट ब्रोथॉक के ऊपर है। तो install a warning bell on a Inchcape, यानी कि इन्होंने एक वार्निंग वार्निंग बेल जो है Inchcape Rock पर लगाई थी। A notorious sandstone reef about 11 miles off the east coast of Angus, Scotland, near Dundee and Fife, occupied by the Bell Rock Lighthouse.
बच्चों, हमारा जो लाइट हाउस होता है, यानी कि समुंदर के बीचों बीच एक बड़ा सा पत्थर होता है जिसके ऊपर एक लाइट हाउस भी होता है, उसको Inchcape Rock बोला जाता है। अभी Inchcape Rock क्या होगा ये मैं आपको जब पोएम हम स्टार्ट करेंगे तब आपको बता दूंगी। Now Southey was inspired by the legendary story of a pirate who removed the bell on the Inchcape Rock placed by the Abbot of Aberbrothok. The poem gives us a message that those who do wrong things will meet with due punishment. यानी पोएम हमको यही सिखाती है जो गलत करते हैं तो गलत करने का नतीजा भी जो है वो क्या होने वाला है, गलत ही होने वाला है। Now continuing with the poem the Inchcape Rock. अब Inchcape Rock जो है वो क्या होता है, देखो समुंदर के बीचों बीच ना बच्चों ऐसा एक रॉक है, तो उसके ऊपर क्या है लाइट हाउस जैसा जो है वो एक स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म होता है, उसे हम कहते हैं Inchcape Rock. तो Inchcape Rock जो है अगर वहाँ पर से कहीं भी कोई शिप अगर गुजरती है तो शिप जो है अगर वो Inchcape Rock से टकरा जाएगी तो काफ़ी ज़्यादा एक्सीडेंट्स होने के चांसेस होते हैं और किसी की लाइफ भी जो है वो क्या होती है, रिस्क रिस्क हो सकता है किसी की भी लाइफ को जो वहाँ पर ट्रैवल करते हैं with the help of a boat. Now what exactly is this Inchcape Rock और क्या पोएम बोलती है? No stir in the air, no stir in the sea. यानी कि अब यहाँ पर जो है समुंदर का एटमॉस्फेयर जो है उसके ऊपर बात करिए, किसी भी तरीके की हालचाल जो है समुंदर में नहीं है और हवा में भी नहीं है। The ship was as still as she could be. Still है यानी कि शिप जो है वो रुकी हुई है समुंदर के अंदर, किसी भी तरीके का मतलब अगर समुंदर की लहरें आती है, बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चलती है तो बोट भी हिलने लगती है, लेकिन यहाँ पर समुंदर का एटमॉस्फेयर जो है ओशन का वो क्या बता रहा है कि यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई ज़्यादा ना तेज़ हवाएँ चल रही है, ना किसी तरीके से पानी का वाटर लेवल जो है वो इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो रहा है, तो सब कुछ यहाँ पर एटमॉस्फेयर नॉर्मल है। Her sails from heaven received no motion. Sails क्या होता है बच्चों, अगर आप लोगों ने बोट अगर एक देखी होगी, राइट, ये अगर एक बोट है तो इसके ऊपर कुछ इस तरीके से जो है वो कपड़ा लगा हुआ रहता है जिसको हम सेल बोलते हैं। जब भी हवाएं चलती है तो ये जो कपड़ा होता है वो हवा की वजह से क्या होता है, उड़ने लगता है। तो किसी भी तरीके से उसके अंदर कोई मोशन नहीं था, यानी वो जो कपड़ा है कोई हवा ही नहीं चल रही है वहाँ पर, तो कोई मोशन उसके अंदर नहीं था। Her keel was steady in the ocean. Keel का मतलब होता है ये जो बेस है, जब पानी का लेवल बढ़ेगा या कम होगा तो उसका जो बेस है वो भी क्या होगा, डगमगाएगा या हिलता रहेगा। लेकिन यहाँ पर ये जो बोट है उसका कील यानी उसका बेस भी है वो स्टेडी है, वो किसी तरीके से हिल नहीं रहा था ओशन में। Without either sign or sound of their shock the waves flowed over the Inchcape Rock. अब समुंदर के बीचों बीच ये जो Inchcape Rock बना हुआ है, क्या हो रहा है यहाँ पर, ये बनने की वजह से किसी भी तरीके का कोई मूवमेंट जो है वो नहीं हो रहा है। वेव्स जो है, पानी की जो वेव्स है, कभी उसके ऊपर से जा रही है, कभी नीचे से जा रही है। So little they rose so little they fell, यानी कि वेव्स जो है वो कभी कभी पानी की वेव्स थोड़ी ऊपर आती है, कभी थोड़ी नीचे से गुजर जाती है।
They did not move the Inchcape bell. अब उसके ऊपर एक इंच के बेल जो है, अगर आप देखोगे ये एक बेल है जो लगी हुई है, तो किसी तरीके से वो जो बेल है वो नहीं हिला पा रही है, समुंदर का जो पानी है वो उस बेल को नहीं हिला पा रहा है। The Abbot of Aberbrothok had placed that bell on the Inchcape Rock. अब एबॉट जो है वो कौन है? एबॉट यहाँ पर बोला जा रहा है हेड ऑफ एन एबे या जिसको मॉन्क्स भी बोला जाता है, और बिल्डिंग वेयर मॉन्क्स और नन्स लिव और यूज टू लिव। जैसे कि नन्स होते हैं और उसी के साथ साथ मॉन्क होते हैं, तो उसमें से एक मॉन्क है जो कि एबरब्रोथॉक जो है एक जगह है जहाँ का वो मॉन्क है, एबॉट ऑफ एबरब्रोथॉक जो है उसने क्या किया था, इस Inchcape Rock के ऊपर एक बेल जो है वो लगा ली थी। On a buoy in the storm it floated and swung. On a buoy मतलब यानी कि एक फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट होता है, इस तरीके का एक फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट होता है जो कि बलून के जैसा होता है जो फ्लोट करता है। तो उसके ऊपर जो है वो क्या किया था, एक इंच के बेल जो है वो लगा दिया था। अब क्योंकि वो फ्लोट होगा, बलून जैसा ऑब्जेक्ट है, फ्लोट होगा, पानी में डूबने वाला तो है नहीं, उसके ऊपर बेल लगाकर उसने क्या किया था, समुंदर में उसको छोड़ दिया था। And over the waves its warning rung. अब क्योंकि उसने उसको छोड़ दिया था समुंदर के अंदर, तो जैसे जैसे पानी की लहरें आते जाएगी तो क्या होगा, एक बेल लगी हुई है, जब पानी की लहरें इसके ऊपर आती जाएगी तो बेल क्या करेगी, बेल है ना, साउंड आएगा उसमें से, तो बेल जो है वो रिंग होने वाली है। फिर जो होता है उसके आगे, when the rock was hit by the surges swell, जब समुंदर में पानी का लेवल बढ़ता है तो क्या होता है, वो जो रॉक के ऊपर हिट होता है पानी, तो it is hit by the surges swell, तो यानी कि पानी जब जब भी लगेगा, the mariners heard the warning bell. अब जो भी समुंदर में आने वाला है बोट लेकर, तो क्या होगा, अगर पानी का लेवल बढ़ता है तो हमको पानी के नीचे रॉक जो है वो दिखाई नहीं देने वाला है, तो चांसेस है कोई भी बोट आएगी तो रॉक से टकरा सकती है ना। तो इसीलिए एबर्ट ऑफ एबरब्रोथॉक ने क्या किया था, एक बेल जो है वहाँ पर Inchcape Rock के ऊपर लगा दी थी। अब मरीनर्स जब भी आएंगे तो उनको वो बेल सुनाई देगी, तो उनको क्या उससे पता चलेगा कि अरे हाँ यहाँ पर Inchcape Rock है, मतलब हमको यहाँ से अपना डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, वरना बोट अगर टकरा गई तो क्या हो सकता है, बोट टकरा जाने की वजह से एक्सीडेंट हो सकता है। तो मरीनर्स हर्ड, मरीनर्स यानी कि जो शिप लेकर आते हैं वहां पर, उनको मरीनर्स बोला जाता है। तो heard the warning bell and then they knew the perilous rock, यानी कि अब उनको पता है अरे भाई यहाँ तो खतरा है, यहाँ तो डेंजर है, वो जो Inchcape Rock है वो यहीं पर है। And bless the Abbot of Aberbrothok, और क्या करते हैं, ब्लेस मतलब यहाँ पर हम बोलेंगे उसको ब्लेस्ड, और फिर दुआएं देते थे कि चलो भाई जिसने भी यहाँ पर बेल लगाया है बहुत अच्छा काम किया है, हमारी जान उसने क्या की, बचा ली। तो वो लोग एबर्ट ऑफ एबरब्रोथॉक को क्या किया करते थे, दुआ देते थे इस बात के लिए।
The sun in heaven was shining gay. अब यहाँ पर बताया जा रहा है वहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है। सन जो है कड़ी तेज़ धूप है और काफ़ी शाइनिंग है, यानी कि बहुत ज़्यादा शाइन कर रहा है खुशी से। All things were joyful on that day, और उस दिन सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। The sea bird screamed as they wheeled around, wheeled around यानी कि सर्कल, यानी कि जितने भी बर्ड्स हैं वो आपस में क्या कर रहे हैं, मिलकर सर्कल बनाकर वहाँ पर आसमान में घूम रहे हैं। And there was a joyance in their sound, यानी कि सारे बर्ड्स जो है, जो बर्ड्स के साउंड है, चर्पिंग साउंड्स होते हैं, उनके साउंड्स में काफ़ी ज़्यादा जॉयंस है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा वो खुश है। The buoy of the Inchcape Bell was seen. अब इंच केप बेल जो है वो दिखाई दे रही है। A darker speck on the ocean green, यानी कि यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, हमारे यहाँ के जो समुंदर होते हैं यूजुअली वो कैसे होते हैं, मैले होते हैं, डस्ट से भरे होते हैं, कचरे से भरे होते हैं, इसीलिए हमको समुंदर के पानी में नीचे गहराई तक जो है वो दिखाई नहीं देता है। लेकिन यहाँ पर जो बाहर की कंट्री में ओशंस होते हैं वो कैसे होते हैं, काफ़ी ज़्यादा क्लीन होते हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है a darker speck on the ocean green, यानी कि काफ़ी साफ सुथरा पानी है। इंच के बेल जो है वो क्या हो रही है, दिखाई दे रही है। Sir Ralph the Rover walked his deck and he fixed his eye on the darker speck. अब सर राल्फ द रोवर जो है ये हमारी इस कहानी का विलन है, क्योंकि उसे आता है गुस्सा। किस बात का गुस्सा आता है हम देखेंगे। हीरो कौन थे हमारे, एबर्ट ऑफ एबरब्रोथॉक जो है वो हमारे हीरो है, क्योंकि उन्होंने एक अच्छा काम किया, नेक काम किया, बेल लगा दी ताकि एक्सीडेंट होने से बच सके। अब Sir Ralph the Rover walked his deck, यानी कि अपने डेक पर। डेक क्या होता है बच्चों, ये जो आपकी शिप होती है ना, शिप का जो ऊपर का हिस्सा होता है ये इसको हम डेक बोलते हैं। तो यहाँ पर जो है वो क्या होता है, सर राल्फ जो है वहां पर आकर देखता है और अपने इस डार्कर स्पेक की तरफ जो है वो क्या कर रहा है, देख रहा है। He felt the cheering power of spring. It made him whistle, it made his sing. His heart was mirthful to excess, but the rover's mirth was wickedness. अब ये जो सर राल्फ द रोवर है ये आ चुका है, अपने डेक के ऊपर खड़े रहकर देख रहा है। ये काफ़ी ज़्यादा खुश है, हवाएं चल रही है, सूरज शाइन कर रहा है, बर्ड्स की चॉपिंग साउंड्स आ रही है, काफ़ी ज़्यादा खुश है। तो वो सीटियाँ बजा रहा है, गाना गा रहा है। His heart was, was mirthful to excess, यानी कि काफ़ी ज़्यादा खुश है ये। लेकिन the but the rover's mirth was wickedness. Wickedness यानी कि उसके दिमाग में कुछ शैतानी चीज़ें जो है वो चल रही है, यानी कि ये जो इतना खुश है ये कोई शैतानी पर्पस की वजह से क्या है, खुश है। His eye was on the Inchcape float. Quoth he का मतलब होता है he said. अब उसकी जो आंखें हैं वो इंच केप रॉक के पास जो फ्लोट करती हुई बेल है उसके ऊपर है। तो कोथ ही यानी कि he has said My men put out the boat and row me to the Inchcape Rock and I'll plague the Abbot of Aberbrothok. यानी कि वो क्या बोलता है, जो उसकी बोट को चला रहा है उसको बोलता है मुझे लेकर इस Inchcape Rock की तरफ लेकर जाओ, तो जो अच्छा काम एबर्ट ऑफ एबरब्रोथॉक ने किया है मैं उसके काम को ख़राब कर दूंगा पूरी तरीके से, मैं उसको ख़राब कर दूंगा, डिस्ट्रॉय कर दूंगा उस एबर्ट और ऑफ एबरब्रोथॉक के किए हुए नेक काम को। The boat is lowered, the boatman row. अब जो उसने इंस्ट्रक्शन दिया तो उसका बोटमैन है भाई, वो तो मालिक है, जो बोलेगा सुनना पड़ेगा, तो वो क्या करता है, बोट लेकर चल पड़ता है Inchcape Rock की तरफ। And to the Inchcape Rock they go, पहुंच गए वो Inchcape Rock की तरफ। Sir Ralph bent over from the boat and he cut the bell from the Inchcape float. अब ये जो सर राल्फ है, जो हमारी स्टोरी का विलन है, ये क्या करता है, थोड़ा सा बोट से झुक जाता है, बेल को पकड़ता है। कौन सी बेल को, जो Inchcape Rock के ऊपर लगाई थी, किसने, एबर्ट ऑफ एबरब्रोथॉक ने लगाई थी। जाता है उस बेल को पकड़ता है और उसकी रस्सी को कट कर देता है। क्यों कट कर देता है ये, क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है एबर्ट ऑफ एबरब्रोथॉक पे कि भाई वो तुम इतना अच्छा काम कर रहे हो, लोग तुमको दुआएं दे रहे हैं, तो उसके अंदर जलन आ जाती है कि उसको क्यों इतनी ज़्यादा दुआएं मिल रही है लोगों से, क्यों लोग उसकी तारीफ़ करते हैं, क्यों इतना खुश है, तो उसे बड़ा गुस्सा आ जाता है इस बात के लिए। Now down sunk the bell with a gurgling sound. Gurgling sound का मतलब है यहाँ पर जैसे कि अगर कोई चीज़ आवाज़ करती हुई पानी के अंदर चले जाती है तो पानी में वो जो बुड़बुड़ की आवाज़ आती है, बबल साउंड आते हैं, वो आना शुरू हो गए। The bubbles rose and burst around. अब जब वो बेल आवाज़ करती हुई नीचे डूबती हुई जा रही है तो बबल्स ऊपर आते जा रहे हैं और उसी के साथ साथ क्या हो रहा है, बबल्स ऊपर आके बुलबुले जो है वो ऊपर आकर क्या हो रहे हैं, बर्स्ट होते जाते हैं। Quoth Sir Ralph, the next who comes to the rock won't bless the Abbot of Aberbrothok. अब सर राल्फ जो है, जो हमारे विलन है, वो क्या बोलते हैं, हाँ अभी कोई भी उसको दुआ नहीं देगा। किसको, एबर्ट ऑफ एबरब्रोथॉक को कोई भी दुआ नहीं देगा, क्योंकि अब किसी को पता ही नहीं चलेगा Inchcape Rock के पास बेल है, तो जिनका एक्सीडेंट हो जाएगा वो तो गालियाँ ही देंगे, कोई दुआ तो उसको नहीं देने वाला है। नेक्स्ट स्टैंजा हमको बोलता है, Sir Ralph the Rover sailed away, he scoured the seas for many a day. And now grown rich with plundered stone, he steers his course for Scotland's shore. अब यहाँ पर क्या होता है, अब वहाँ से जो सर राल्फ है हमारा विलन निकल जाता है, ऐसे टूर पर निकल जाता है जहाँ पर वो क्या करता है, travel freely energetically for ships to rob, यानी कि समुंदर में जितनी भी शिप्स उसको अब आगे वहाँ से निकलने के बाद मिलती है, सारी शिप्स पे वो चोरी करता है, डकैती करता है, जितना भी सामान होता है उन सबको क्या करता है, वो चुरा लेता है। And now grown rich with plundered stone, तो यहाँ पर क्या होता है, जितना ज़्यादा उसने चुराया हुआ सामान है सब अपने शिप पे लोड कर देता है और लोड करके वहाँ से वो निकल जाता है। He steers his course for Scotland shore. अब वो बढ़ जाता है। स्टीयर्स का मतलब होता है डायरेक्शन जो है, जैसे हम देखते हैं ना शिप के ऊपर एक राउंड सा जैसे कि व्हील होता है जिससे कि हम अपनी बोट का डायरेक्शन जो है वो चेंज करते हैं, तो उसी तरीके से वो क्या करता है, स्टीयरिंग को घुमाते हुए बोट का डायरेक्शन जो है स्कॉटलैंड की तरफ क्या करता है, वो बढ़ा देता है।
So thick a haze o'er spreads the sky, they can not see the sun on high. यानी कि हेज का मतलब होता है एक मिस्ट जो है वो हवा में शुरू हो जाती है, फैलने लग जाती है, थोड़ा धुंधला दिखाई देने लग जाता है। They can not see the sun on high. अब मतलब इतना धुंधला होते जा रहा है एटमॉस्फेयर कि उनको सन जो है वो दिखाई नहीं दे रहा है। The wind hath blown a gale all day, at evening it hath died away. अब हवा जो है वो पूरे दिन भर में बड़ी तेज़ चल रही है, बहुत तेज़ हवा चल रही है, लेकिन इवनिंग होते होते क्या होती है, इट हैड डाइड अवे, यानी कि अब हवा जो है वो चलना क्या हो गई है, बंद हो गई है। On the deck the rover takes his stand, so dark it is they see no land. अब क्या होता है, डेक के ऊपर रोवर जो है वो चढ़ गया। अब चढ़कर वो देख रहा है, क्या देख रहा है कि इतना डार्क है, इतना अंधेरा हो रहा है, तो उसको लैंड जो है वो कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रहा है। Quoth Sir Ralph, it will be lighter soon, for there is the dawn of the rising moon. अब वो बोल रहा है कुछ हमको दिखाई नहीं दे रहा है और ज़्यादा जो डार्कनेस है वो बढ़ते जाएगा। क्यों? क्योंकि it is the rising moon. अभी यानी कि रात का समय हो चुका है, अब कुछ भी दिखाई देना जो है वो बंद हो जाएगा। Canst hear, said one, the breakers roar, for methinks we should be near the shore. अब उसमें से एक बोलता है कुछ सुनाई तो नहीं दे रहा है, सिर्फ समुंदर की जो आवाज़ है लहरों की वही सुनाई दे रही है, और कुछ तो इशारा हमको नहीं मिल रहा है कहीं से कि हम किस तरफ जा रहे हैं, क्योंकि अंधेरा हो गया, डायरेक्शन कहीं पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है। For methinks we should be near the shore. Methinks का मतलब होता है जब हम बात करते हैं, मी थिंक अगर मैं बोलूँ मतलब I think, मतलब मेरा ऐसा सोचना है। For methinks we should be near the shore, कहीं ना कहीं हमको, हम लोग समुंदर के शोर के पास जो है वो नज़दीक पहुँच चुके हैं। Now where we are I cannot tell, but I wish I could hear the Inchcape bell. अब वो बोल रहा है अब हम कहाँ हैं ये तो हम नहीं बता सकते, काश हम इंच के बेल को सुन पाते तो हमको समझ में आ जाता कि हम कौन से डायरेक्शन की तरफ है। यानी कि अब उसको अफसोस होता है कि हमको इंच के बेल की आवाज़ जो है वो नहीं सुनाई दे रही है। नेक्स्ट स्टैंजा हमको बोलता है they hear no sound, the swell is strong, through the wind hath fallen they drift along. यानी कि अब क्योंकि उनको किसी तरीके की कोई आवाज़ नहीं आ रही तो धीरे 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 क्या हो रहा है, वो लोग आगे की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। Till the vessel strikes with a shivering shock, O Christ, it is the Inchcape Rock. अब क्योंकि उनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, हवाएं तेज़ चल रही है, बोट जो है वो उनकी चलते जा रही है, एक डायरेक्शन में स्लो कर दिया उन्होंने, लेकिन हवाएं काफ़ी ज़्यादा तेज़ चल रही है। अब अचानक से बोट जो है वो जाकर किसी चीज़ पे टकरा गई और तब उनको समझ में आ गया ओ क्रिस्ट, यानी कि ओ गॉड, ये तो Inchcape Rock है जहाँ पर हम टकरा गए हैं। Sir Ralph the Rover tore his hair, he cursed himself in his despair. अब सर राल्फ द रोवर जो हमारे विलन है जिसने इस इंच के बेल को काट दिया था, अब क्या होने लग गया, अब कहीं ना कहीं अपने बाल पकड़कर बेचारा पछता रहा है, रो रहा है, खुद को गालियाँ दे रहा है, कर्स कर रहा है, बोल रहा है कि क्यों मैंने ऐसा काम किया, इंच के बेल जो है उसके उसको क्यों मैंने कट कर दिया। The waves rush in every side, the ship is sinking beneath the tide. अब जो लहरें हैं वो तो आते ही जा रही है क्योंकि वो लोग टकरा चुके हैं समुंदर के इंच के रॉक से।
अब शिप जो है वो सिंक होते जा रही है, सिंक होते जा रही है, यानी कि डूबते जा रही है। धीरे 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 बोट के अंदर जो है उसका पानी जो है वो एंटर होना शुरू हो गया है। But even in his dying fear one dreadful sound could the rover hear. अब ये जो जब बोट सिंक हो रही है, अब उसको पता है कि कोई ऑप्शन नहीं है, अब मैं जो है वो मरने ही वाला हूँ, कोई दूसरा ऑप्शन कहीं से कुछ बचाने कोई नहीं आने वाला है। लेकिन फिर भी उसको एक आवाज़ जो है वो सुनाई दे रही है। A sound as if with the Inchcape bell the devil below was ringing his knell. अब यहाँ पर उसको ऐसा लग रहा है बेसिकली कि मुझे एक मरने वाला हूँ, कुछ आवाज़ सुनाई नहीं दे रही, लेकिन एक आवाज़ है जो मुझे सुनाई दे रही है उस इंच के बेल की। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो जैसे हम बोलते हैं ना डेविल जो है, जो यमराज है जो बैठा है, जो अभी मुझे लेने आने वाला है, वो बेल बजा रहा है और वो मुझे बोल रहा है कि भाई तुम्हारा टाइम अभी आ चुका है, मैं तुमको अपने साथ में लेकर जाने ही वाला हूँ। तो उसको वो जो एक बेल की आवाज़ सुनाई दे रही थी, उसे लग रहा था डेविल जो है, यमराज जो है, अब वो बेल बजा रहा है और मुझे बोल रहा है तेरा टाइम खत्म हो चुका है इस धरती पर, अब तुझे मेरे साथ क्या करना है, चलना ही होगा। तो उसको उस तरीके की एक साउंड जो है वो सुनाई दे रही थी। नेल का मतलब होता है sound of a bell rung solemnly after death और एट फ्यूनरल अनाउंसमेंट ऑफ डेथ। तो बेसिकली उसको एक ऐसे साउंड की आवाज़ आ रही थी जो बेसिकली फ्यूनरल में बजाई जाती है जब अनाउंस होता है किसी के डेथ के बारे में। तो ये हमारी स्टोरी थी आज की इंच के बेल, Inchcape Rock की, जिसके अंदर एक हीरो होता है जो काफ़ी नेक काम करता है लोगों के लिए और एक विलन होता है जो बुरा काम करता है। तो अल्टीमेटली बुरे काम का बुरा नतीजा जो है वो उसको एंड में मिल जाता है। तो बच्चों ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी The Inchcape Rock जो आज की हमारी पोयम थी। इसका आइस ब्रेकर और Brainstorming सेशन जो है वो मैं मेरे नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करूंगी। Till then do stay tuned to our lectures बच्चों, and in case you like my lecture do like, share and comment. Thank you very much.